दोस्तों, मैं हूं आरती, स्वागत है आपका मेरी किचन में। राधे राधे सभी को। आपके बहुत सारे मैसेज आते रहते हैं कि दीदी ऐसा नाश्ता बनाओ जो बच्चों को हम लंच बॉक्स में भी दे सकें और घर में भी खा सकें। तो ये ऐसा ही नाश्ता बहुत झटपट बन के तैयार हो जाएगा। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने चार चम्मच दही ली है। दही आप खट्टी या मीठी कोई भी ले सकते हैं। और चार चम्मच ही हम इसमें पानी डालेंगे और इसको अच्छे से फेंट लेंगे। इसे फेंट के ना हम मट्ठा बना लेंगे। और आपके पास मट्ठा तो आप मट्ठा भी यूज़ कर सकते हैं। इससे नाश्ता बहुत अच्छा बनेगा इस तरीके से। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसमें कुछ वेजेस डाल लेते हैं। मैंने एक बारीक काट के टमाटर डाला है इसमें। एक बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च डालेंगे। सब चीज़ हमें बारीक काटनी है, बस इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और इसमें खास चीज़ डालेंगे, आधा खीरा डाला है मैंने काट के, बहुत अच्छा टेस्टी, बहुत ज़्यादा अच्छा स्वाद आता है इससे। एक बारीक कटी हुई प्याज डाली है, प्याज मैंने बड़े साइज़ की ली है। दो हरी मिर्च डाली है काट के, क्योंकि हम इसमें लाल मिर्च का यूज़ नहीं करेंगे। एक चम्मच मैंने क्रश करके अजवाइन डाली है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, बच्चों को बहुत पसंद भी आता है। एक कटोरी हम इसमें सूजी डालेंगे और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नमक इसमें नहीं डाला है मैंने, नमक हम इसमें बाद में डालेंगे। पहले सभी सब्जियों को और सूजी को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगी तो हम इसमें दो तीन चम्मच पानी डालेंगे, क्योंकि मुझे थोड़ा सा थिक लग रहा है तो थोड़ा सा पानी डालेंगे और फिर से एक बार मिक्स कर लेंगे इसे अच्छे से। चलिए सब्जी और सूजी बहुत अच्छे से मिक्स हो गई है तो हम इसे पाँच मिनट के लिए फूलने के लिए रखेंगे, ढक कर रख देंगे और पाँच मिनट बाद देखिए बढ़िया सी फूल के तैयार हो गई है, बढ़िया सी हो गई है। तो हम इसे एक बार चेक कर लेते हैं। चेक करने से आपको पता चल जाएगा सूजी एकदम नरम पड़ गई है और फूल गई है। तो चलिए इसमें थोड़ा सा हम धनिया डालेंगे। मैंने अजवाइन की पत्तियां डाली है, आप धनिया भी डाल सकते हैं, करी लीव्स भी डाल सकते हैं। एक चम्मच हम इसमें डालेंगे कच्चा जीरा, इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और एक चम्मच ही मैंने इसमें इनो भी डाल सकते हैं आप, या मीठा सोडा डाल सकते हैं। मैंने मीठा सोडा डाला है। और दो चम्मच पानी डालेंगे और एक बार फिर से मिक्स कर लेंगे। इनो तो इनो डालिए, मीठा सोडा मीठा या बेकिंग सोडा वो भी डाल सकते हैं, बेकिंग पाउडर सॉरी वो भी डाल सकते हैं। और सबको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे, दो मिनट के लिए इसे फेंट लेंगे। और दोस्तों आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो, आप पहली बार मेरे चैनल पर आए तो Please Like, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा। दो चम्मच के करीब मैंने फिर से थोड़ा सा पानी डाला है, थिक लग रहा था मुझे ये पेस्ट, तो ये बढ़िया से बनके तैयार हो गया है। दो तीन मिनट के लिए इसे हम इसे फेंट लेंगे, जिससे कि नाश्ता एकदम फ्लफी बने और बच्चों को बहुत पसंद आए। अब इसमें मैं नॉर्मल नमक नहीं डाल रही हूँ, ये मैंने काला नमक लिया है, ब्लैक सॉल्ट, ये डाला है आधा चम्मच। आप नमक अपने स्वाद के अनुसार कोई भी डाल सकते हैं, सफेद वाले या काला कोई भी डाल सकते हैं। अब गैस की ओर चलते हैं नाश्ता बनाने के लिए। मैंने ये लोहे वाला तवा लिया है जिसपे हम रोटियां बनाते हैं, सिंपल, कोई नॉन स्टिक तवा नहीं है। आप हमेशा कहते हो दीदी नॉन स्टिक पर बनाते हो, हमारे घर में नहीं है तो हम क्या बनाएं, तो इस तरीके से आप बनाइए, परफेक्टली बनेगा नाश्ता। इसमें मैंने एक चम्मच राई डाली है, एक चम्मच जीरा डाला है और थोड़े से सफेद तिल डाले हैं। और आप चाहें तो करी लीव्स भी डाल सकते हैं। और मैंने थोड़ी अजवाइन की पत्तियां डाल दी हैं इसमें। एक से डेढ़ चम्मच हम इसमें ये पेस्ट रखेंगे, तवे पर थोड़ा सा फैला देंगे। जितना आपको नाश्ता छोटा या बड़ा रखना है आप उतना कर सकते हैं। छोटे छोटे पीसेस बनाएंगे तो बच्चे खुश हो जाएंगे। और फिर हम इसे ढक देंगे। आप किसी भी प्लेट से इसे ढक सकते हैं।
ढक देंगे और भाप में इसे हम डेढ़ से दो मिनट तक पकाएंगे। और देखिए डेढ़ मिनट बाद कितना बढ़िया सा फूल के नाश्ता तैयार हुआ है। कितना देखने में इतना सुंदर लग रहा है, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और बहुत ज़्यादा आसान है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एक तरफ से ये अच्छे से सिक गया तो हम दूसरी तरफ से पलट लेते हैं। थोड़ा सा इसे प्रेस कर लेंगे और उसके बाद फिर से हम इसे डेढ़ या दो मिनट के लिए दूसरी साइड से भी ढककर पकाएंगे, स्टीम करेंगे। यानी कि बहुत बढ़िया नाश्ता बनके तैयार होता है। देखिए एकदम परफेक्टली बना है, दोनों तरफ से बढ़िया से सिकता है। चलिए इसे हम डिश आउट कर लेते हैं, उतार लेते हैं तवे पर से। और देखिए रोटी जितनी बनाते हैं उससे भी कम टाइम लगेगा आपको। ना सब्जी बनानी है, आपका सब्जी रोटी का मन नहीं है तो ये वाला नाश्ता बनाइए। इस तरीके से हम सारा नाश्ता बनाकर एक साथ तैयार कर लेंगे और बच्चों को आप सब्जी बनाने की टेंशन खत्म। बच्चों को ये नाश्ता बना के दीजिए, हेल्दी भी है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। चलिए जी इसे हम सर्व कर लेते हैं। देखिए कितना बढ़िया सा नाश्ता बनके तैयार हुआ है। दोस्तों एक बार फिर से रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मुझे Like, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा। और कुछ भी नहीं करना है तो कमेंट करके जरूर बताइएगा आप ये रेसिपी कहाँ से, कौन से शहर से, कौन सी सिटी से देख रहे हैं। देखिए मैं नाश्ता तोड़ के दिखाती हूँ आपको इसे। आप इसे बिना सॉस के भी, सॉस के कैसे भी खा सकते हैं। ग्रीन चटनी, लाल चटनी के साथ बहुत बढ़िया बनता है और बिल्कुल भी कच्चा नहीं होता है। तो ज़रूर बनाइएगा, खिलाइएगा और रेसिपी पसंद आई तो Like ज़रूर कर दीजिएगा। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।